हाय स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई बड़े मस्त तरीके से चल रही होगी। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग ट्रिग्नोमेट्री से 10 MCQs करेंगे और MCQs पर यह हम लोगों का सेकंड पार्ट है। ऑलरेडी हम लोग एक पार्ट बना चुके हैं, अगर आपने वो पार्ट अभी तक नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देता हूँ, आप क्लिक करें और उस वीडियो को देख लें। ठीक है, तो चलिए वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं और आ जाते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर।
अब फर्स्ट क्वेश्चन में हम लोगों को दिया if a pole six metre high cast a shadow two root three metre long on the ground then the sun's angular elevation is. तो क्वेश्चन में दिया है कि एक पोल है जिसकी हाइट है सिक्स मीटर और ये ग्राउंड पर टू रूट थ्री मीटर लंबी शेडो बनाता है, तो फिर सन का एंगुलर एलिवेशन क्या होगा। तो क्या फाइंड करना है हम लोगों को, सन का एंगुलर एलिवेशन फाइंड करना है। तो चलिए करते हैं। हम लोग सबसे पहले कंसिडर कर लेते हैं ये अपने आप में क्या है, एक पोल है और इसकी हाइट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनी है, सिक्स मीटर, और यहाँ कहीं सन होगा जो शाइन कर रहा है। ठीक है, तब इसकी शेडो हम लोग ग्राउंड लेवल पे इस साइड में इधर कहीं बनेगी और इसको मान लेते हैं बी सी। और हमें क्या फाइंड करना है, हमें सन का एंगुलर एलिवेशन फाइंड करना है। सन का एंगुलर एलिवेशन कहने का मतलब ये एंगल हम लोगों को फाइंड करना है। ठीक है, और ये शेडो की लेंथ कितनी दे रखी है, ये दे रखी है हम लोगों को two root three metre, correct है। अब क्योंकि हम लोगों को ये एंगल फाइंड करना है और हम लोग जब इस एंगल के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं तो इस एंगल के सामने वाली साइड अपने आप में क्या होगी, परपेंडिकुलर। इस एंगल से जुड़ी हुई जो साइड है वो अपने आप में क्या है, बेस। और अब हम लोग याद करते हैं कि परपेंडिकुलर और बेस के बीच में कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है, यस वो होता है टेन, तो लगा देते हैं टेन। और एंगल क्या है यहाँ पे, थीटा। तब हम लोग लिख सकते हैं क्या, tan theta equal to what, perpendicular upon base. तब इस केस में देखिए परपेंडिकुलर क्या है, इस केस में परपेंडिकुलर है ए बी जिसकी लेंथ कितनी है सिक्स मीटर, तब इसको लिख सकते हैं सिक्स अपॉन बेस क्या है ये वाली साइड और इसकी लेंथ कितनी है टू रूट थ्री। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों ने रखा टू रूट थ्री, इस टू से सिक्स को कैंसिल किया कितने टाइम्स, थ्री टाइम्स। तो हम लोगों की क्या वैल्यू निकल के आती है, थ्री अपॉन रूट थ्री। अब फिर से इसको लिखने का काम करें तो देखो इस थ्री को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं root three into root three और अपॉन में क्या है, अपॉन में है रूट थ्री। ठीक है, तो रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया और फाइनली वैल्यू निकल के आती है कितनी, रूट थ्री। और ये किसकी वैल्यू निकाली है हम लोगों ने, टेन थीटा की। ठीक है, so tan theta equal to कितना निकला, रूट थ्री। अब देखो इधर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या है, टेन। तो जब इधर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो टेन है तो हम लोग याद करने की कोशिश करते हैं कि क्या टेन के टर्म्स में अंडर रूट थ्री किसी भी पर्टिकुलर एंगल पे वैल्यू होती है, तो हमें याद आता है यस ये होती है टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू। ठीक है, तब हम लोग इसको तो चलो ऐसे ही लिखें टेन थीटा और इस रूट थ्री के प्लेस पे क्या रख सकते हैं, इस रूट थ्री के प्लेस पे रख सकते हैं टेन सिक्सटी डिग्री, क्योंकि टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री। ठीक है, अब हम लोग क्या नोटिस कर रहे हैं कि दोनों साइड्स में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो कैसा है, सेम, इधर भी टेन है और इधर भी टेन है, बीच में इक्वल का साइन है तो तभी पॉसिबल है ना जब दोनों साइड्स के जो एंगल्स हैं वो भी कैसे हों, इक्वल। तो इधर एंगल क्या है, इधर एंगल है थीटा।
और इस साइड में हम लोग देखें तो एंगल क्या है, 60 डिग्री, तो थीटा कितना आ जाता है, 60 डिग्री, यानी कि सन का जो एंगुलर एलिवेशन है वो कितने डिग्री का है, 60 डिग्री का है। कहीं ऑप्शन में 60 degree, yes option A is correct. अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है sine theta plus sine square theta equal to one, then cos square theta plus cos की power four theta equal to what. तो क्वेश्चन में हम लोगों को यहाँ पर एक रिलेशन दे रखा है और इस रिलेशन के बेसिस पे हम लोगों को इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को जो रिलेशन दे रखा है एक बार इसे लिख लेते हैं। तो क्या दिया है हम लोगों को यहाँ पर, हम लोगों को दिया है sine theta plus sine square theta equal to one. अब हम लोग क्या करेंगे, इस पर थोड़ा सा काम करेंगे क्योंकि इसी के बेसिस पर हम लोगों को इसकी वैल्यू निकालनी है ना। ठीक है, तो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, साइन थीटा को तो इधर ही रख रहे हैं और साइन स्क्वायर थीटा को हम लोग कर रहे हैं ट्रांसपोज। तब इसको लिख सकते हैं हम लोग sine theta equal to one अपने प्लेस पर है और जब इसको ट्रांसपोज किया जाएगा तो ये माइनस में जाएगा, तो ये बना one minus sine square theta. और one minus sine square theta इसके प्लेस पे क्या रख सकते हैं, किसके इक्वल होता है, ये होता है कॉस स्क्वायर थीटा के। ठीक है, और इधर क्या है, साइन थीटा। इसका मतलब एक इम्पॉर्टेंट रिलेशन हम लोगों ने फाइंड किया क्या, कि sine theta equal to what, cos square theta. मतलब ज़रूरत पड़ने पर हम लोग साइन थीटा के प्लेस पर क्या रख सकते हैं, उसके प्लेस पर रख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, अब क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं अगेन इस गिवन कंडीशन से। तो एक बार फिर से लिखते हैं क्या दिया है हम लोगों को। यहाँ हम लोगों को दिया है sine theta plus sine square theta equal to one. अब देखो चाहें तो इसी चीज़ को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, साइन थीटा तो चलो ऐसे ही लिखा हम लोगों ने, साइन स्क्वायर थीटा है ना तो इसको लिखा जा सकता है क्या, साइन थीटा का whole square and this equal to one. ठीक है, कोई फ़र्क पड़ा नहीं। अब हम लोगों को साइन थीटा की तो वैल्यू पता है ना कितनी, कॉस स्क्वायर थीटा, मतलब जहाँ पे साइन थीटा है वहाँ पे क्या रख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा रख सकते हैं। ठीक है, तो रख देते हैं, देखिए इसके प्लेस पे रखते हैं कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, तो रखा हम लोगों ने कॉस स्क्वायर थीटा प्लस यहाँ भी क्या है, साइन थीटा है ना, तो यहाँ भी हम लोग क्या कर रहे हैं, कॉस स्क्वायर थीटा रख दिया साइन थीटा के प्लेस पर, और यहाँ बाहर स्क्वायर लगाया तो लगा देते हैं, and this equal to one as it is लिखा हम लोगों ने। फिर से इसको लिखने का काम करें तो ये बना क्या, cos square theta as it is, और यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर है, तो जब पावर के ऊपर पावर होती है देन पावर्स आर मल्टीप्लाइड, तब टू और टू का मल्टीप्लाई हो गया क्या हो जाएगी पावर फोर, तब इसको लिख सकते हैं क्या, कॉस की power four theta equal to one. अब ज़रा चेक करिए क्या यही चाहिए था हम लोगों को, yes, cos square theta plus cos की power four theta equal to what, तो cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा इक्वल टू क्या निकाला हम लोगों ने, वन। इसका मतलब इस एक्सप्रेशन की क्या वैल्यू निकल के आती है, वन है कहीं ऑप्शन में one, yes option C is correct.
अब थर्ड क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है sine A minus cos A equal to zero, then the value of sine की पावर फोर ए प्लस कॉस की पावर फोर इज वॉट। तो यहाँ पे हम लोगों को एक कंडीशन दे रखी है, अगेन इसके बेसिस पर हम लोगों को इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले इसको हम लोग एक बार लिखते हैं। क्या दिया है हम लोगों को, दे रखा है sine A minus cos A and this equal to what, zero. अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, इस कॉस ए को इस साइड में ट्रांसपोज कर रहे हैं। तब इसी चीज़ को हम लोग चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कि sine A equal to cos A कैसा था, इधर नेगेटिव था, जब इसको ट्रांसपोज करेंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये हो गया कॉस ए, मतलब sine A is equal to what, cos A. Again हम लोग क्या कर रहे हैं, इस कॉस ए को ट्रांसपोज कर रहे हैं इस साइड डिवीज़न में, या फिर कह सकते हैं कि हम लोग दोनों साइड्स को किससे डिवाइड कर रहे हैं, कॉस ए से डिवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए दोनों साइड्स को कॉस ए से डिवाइड कर देते हैं, तो ये तो sine A upon cos A बना, और इस साइड में देखें तो कॉस ए ऑलरेडी है और डिवाइड कर रहे हैं किससे, कॉस ए से। ठीक, यहाँ देखें तो sine A upon cos A है, sine A upon cos A क्या होता है, ये होता है टेन ए, तो टेन ए इक्वल टू, और इधर तो कॉस ए से कॉस ए कैंसिल हो गया ना, तो क्या मिला इधर से हम लोगों को वन। ठीक है, तो टेन ए इक्वल टू अभी क्या है हम लोगों के पास में वन। अब इधर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या है टेन, तो हम लोग याद करते हैं कि क्या टेन के टर्म्स में वन किसी भी पर्टिकुलर एंगल पे वैल्यू होती है, तो हमें याद आता है कि यस वन टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है, तो मतलब वन के प्लेस पे क्या रखा जा सकता है, टेन फोर्टी फाइव रख देते हैं। तो इसको तो हम लोगों ने एज इट इज़ लिखा tan A and this equal to what, इधर लिख देते हैं हम लोग टेन फोर्टी फाइव डिग्री, क्योंकि वन किसकी वैल्यू होती है, टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है। ठीक है, अब अगेन देखें तो दोनों साइड्स में सेम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, बीच में इक्वल का साइन है, ये तो तभी पॉसिबल है ना जब दोनों साइड्स में एंगल्स भी कैसे हों, इक्वल। मतलब एंगल ए कितने डिग्री का निकला था, फोर्टी फाइव डिग्री का निकला। ठीक है, तो ए की वैल्यू हम लोगों ने फाइंड कर ली जो कि कितनी है, फोर्टी फाइव डिग्री। अब हम लोगों को किस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है, इसकी निकालनी है, एक बार लिखते हैं। तो क्या दिया है हम लोगों को, साइन की पावर फोर ए प्लस कॉस की पावर फोर ए और इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है। अब जब हम लोग जानते हैं कि ए कितने डिग्री का है, फोर्टी फाइव डिग्री का है, तो यहाँ इस एक्सप्रेशन में ए के प्लेस पे क्या रख देते हैं, फोर्टी फाइव डिग्री रख देते हैं। चलिए रखते हैं, तो ये बना साइन की पावर फोर और ए के प्लेस पे क्या रखा हम लोगों ने, फोर्टी फाइव डिग्री, और यहाँ भी हम लोग क्या रख रहे हैं, फोर्टी फाइव डिग्री, तो साइन की पावर फोर और ये बना फोर्टी फाइव डिग्री। तो अब ये क्या है, साइन फोर्टी फाइव की होल पावर क्या है, फोर, और साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी होती है, इसकी वैल्यू होती है वन अपॉन रूट टू, और पावर यहाँ पे फोर है तो यहाँ फोर कर देते हैं पावर, प्लस कॉस फोर्टी फाइव की भी वैल्यू कितनी होती है, वन अपॉन रूट टू, और यहाँ भी पावर फोर है तो यहाँ फोर कर देते हैं। ठीक है, इक्वल का साइन दोनों जगह पर लगा देते हैं।
अब देखिए वन अपॉन रूट टू की होल पावर फोर है, तो इसको देखिए वन की पावर फोर करेंगे तो कितना होगा वन, और रूट टू की पावर फोर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर। तो ये क्या बना वन अपॉन फोर। और बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ भी क्या है वन अपॉन रूट टू की होल पावर फोर है ना, तो ये भी क्या मिलेगा हम लोगों को वन अपॉन फोर। अब हम लोगों के सामने दो फ्रैक्शंस हैं और दोनों का डिनोमिनेटर सेम है। जब दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो numerators as it is plus minus हो जाते हैं। तो देखिए one plus one, one plus one कितना हो गया टू, और अपॉन में क्या आया फोर, और टू अपॉन फोर को टू से कैंसिल आउट कर दिया तो क्या मिला हम लोगों को वन अपॉन टू। मतलब इस एक्सप्रेशन की वैल्यू कितनी निकल के आती है वन अपॉन टू। है कहीं ऑप्शन में one upon two? Yes, option D is correct. अब फोर्थ क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है cosec theta minus cot theta equal to one upon three, then the value of cosec theta plus cot theta is. तो क्वेश्चन में हम लोगों को cosec theta minus cot theta की वैल्यू दे रखी है जो कि कितनी है वन अपॉन थ्री, और हम लोगों को cosec theta plus cot theta की वैल्यू फाइंड करनी है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ से। क्या दे रखा है हम लोगों को, दिया है cosec theta minus cot theta and this equal to one upon three. ठीक है, अब क्वेश्चन को आगे करने से पहले हम लोग एक आइडेंटिटी समझ लेते हैं। देखिए कभी भी cosec theta minus cot theta दिया हो तो चाहे तो इसके प्लेस पे हम लोग क्या रख सकते हैं, इसके प्लेस पे हम लोग रख सकते हैं one upon cosec theta plus cot theta. ठीक है, तो ये आइडेंटिटी है। तो cosec theta minus cot theta equal to what, one upon cosec theta plus cot theta. इसका मतलब चाहे तो इस आइडेंटिटी का यूज़ करके हम लोग इसके प्लेस पे क्या रख सकते हैं, इसके प्लेस पे रख सकते हैं one upon cosec theta plus cot theta. ठीक है ना, and this equal to what, one upon three, right. अब हम लोग क्या करेंगे, जस्ट क्रॉस मल्टीप्लाई, मतलब थ्री का मल्टीप्लाई वन में करेंगे और वन का multiply cosec theta plus cot theta में करेंगे। तो जब वन का multiply cosec theta plus cot theta में करेंगे तो क्या मिलेगा, यही मिलेगा हम लोगों को cosec theta plus cot theta. और थ्री का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो क्या मिला थ्री, और इसी की तो वैल्यू हम लोगों को निकालनी थी कि cosec theta plus cot theta किसके इक्वल होता है, ये होता है थ्री के इक्वल। देखिए जरा ऑप्शन है कहीं, yes option C is correct. अब फिफ्थ क्वेश्चन में दिया है टू इंटू साइन की पावर सिक्स थीटा प्लस कॉस की power six theta minus three into sine की power four theta plus cos की power four theta is equal to what. तो क्वेश्चन में हम लोगों को इसको सिंप्लीफाई करना है और सिंप्लीफाई करने के बाद में क्या आंसर आएगा वो चेक करना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या दे रखा है, ब्रैकेट के बाहर टू है और साइन की पावर सिक्स थीटा है। तो साइन की पावर सिक्स थीटा को चाहें तो हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा का होल क्यूब। ठीक है, देखिए पावर्स के ऊपर पावर्स होती हैं, देन पावर्स आर मल्टीप्लाई, तो टू और थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर सिक्स हो जाएगी ना। ठीक है, तो इस तरीके से लिखा जा सकता है। प्लस कॉस की पावर सिक्स थीटा है तो इसको भी हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा का होल क्यूब।
राइट, और ब्रैकेट कर दीजिए क्लोज। माइनस थ्री तो माइनस रखा, थ्री रखा, और ये क्या है साइन की पावर फोर थीटा, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर प्लस इसको लिखा जा सकता है कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर और फिर ब्रैकेट क्लोज। ठीक है, अब करते हैं इसको सिंप्लीफाई। तो यहाँ पे हम लोग देखें तो सबसे पहले तो चलिए टू है, इसको एज इट इज़ रखिए। यहाँ पे हम लोग देखें तो कैसी फॉर्म तैयार हो रही है, A cube plus B cube, और A cube plus B cube क्या होता है, A cube plus B cube को हम लोग लिख सकते हैं क्या, आइडेंटिटी क्या कहती है, ए प्लस बी का whole cube minus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी। तो इस आइडेंटिटी का यूज़ करके हम लोग इसे ओपन कर देते हैं। तब क्या लिख सकते हैं इसको एक्सपेंड करके, देखिए क्या होना चाहिए, सबसे पहले ए प्लस बी का होल क्यूब और ए के प्लेस पर क्या है साइन स्क्वायर थीटा, बी के प्लेस पर क्या है कॉस स्क्वायर थीटा। तब इसको हम लोग लिख सकते हैं sine square theta plus cos square theta और इसका होल क्यूब होता है तो लगा दीजिए क्यूब, फिर माइनस का थ्री ए बी तो माइनस रखिए, थ्री रखिए और ए बी, ए का मतलब, ए का मतलब है साइन स्क्वायर थीटा और बी का मतलब है कॉस स्क्वायर थीटा और मल्टीप्लिकेशन में क्या ए प्लस बी, और ए प्लस बी का मतलब क्या हुआ sine square theta plus cos square theta और ब्रैकेट क्लोज। ठीक है भाई, अब क्या है माइनस का थ्री रखिए, माइनस थ्री, और यहाँ पे हम लोग देखें तो कैसी फॉर्म तैयार हो रही है, A square plus B square, और हम लोग जानते हैं कि A square plus B square को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ए प्लस बी का whole square minus two A B. ठीक है, तो इस आइडेंटिटी का यूज़ करके इसको एक्सपेंड कर देते हैं हम लोग। तब इसको क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि ए के प्लेस पर है साइन स्क्वायर थीटा, तो साइन स्क्वायर थीटा और बी के प्लेस पर है कॉस स्क्वायर थीटा, तो बी के प्लेस पर रखा कॉस स्क्वायर थीटा और ए प्लस बी का whole square minus two A B तो माइनस टू और ए के प्लेस पर रखा हम लोगों ने साइन स्क्वायर थीटा और बी के प्लेस पर कॉस स्क्वायर थीटा और ब्रैकेट कर दिया क्लोज। अब करते हैं इसको further simplify. Two as it is रखा हम लोगों ने ब्रैकेट के बाहर, ठीक है, लगा दिया bracket. Sine square theta plus cos square theta और sine square theta plus cos square theta क्या होता है वन, और वन का क्यूब करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोगों को वन ही मिलने वाला है। ठीक है, माइनस का साइन लगा देते हैं। यहाँ पे क्या है three sine square theta cos square theta और यहाँ पे फिर से देखें तो sine square theta plus cos square theta है ना, और sine square theta plus cos square theta क्या बना वन, और वन का मल्टीप्लाई अगर इसमें करेंगे तो यही मिलेगा हम लोगों को। तो क्या मिला हम लोगों को finally three sine square theta cos square theta और ब्रैकेट कर दिया क्लोज। माइनस थ्री है, लिखते हैं माइनस थ्री।
ठीक है। अब देखो यहाँ पर sine square theta plus cos square theta का होल स्क्वायर है ना, और sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन, तो वन का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, वन, माइनस का साइन है लगा देते हैं, और ये क्या है, two sine square theta cos square theta as it is लिख दीजिए, two sine square theta cos square theta. अब करते हैं फर्दर इसको सिंप्लीफाई, टू इस ब्रैकेट के बाहर है तो ब्रैकेट के अंदर दोनों टर्म्स को टू मल्टीप्लाई करेगा, तो टू का मल्टीप्लाई जब वन में करेंगे तो क्या बनेगा, टू। अगेन टू का मल्टीप्लाई जब माइनस थ्री के साथ में करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स, और साथ में क्या है, sine square theta cos square theta, तो sine square theta cos square theta, minus three है ब्रैकेट के बाहर है तो ब्रैकेट के अंदर दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करेगा कौन, माइनस थ्री, तो माइनस थ्री का मल्टीप्लाई जब हम लोग वन में करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस थ्री, ठीक है। अगेन माइनस थ्री का मल्टीप्लाई जब माइनस टू में करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, और थ्री और टू का मल्टीप्लाई किया सिक्स, और साथ में क्या है, sine square theta cos square theta, तो ये बना six sine square theta cos square theta. अब हम लोग देखें तो ये six sine square theta cos square theta negative है और ये six sine square theta cos square theta positive है, मतलब ये दोनों आपस में कैंसिल हुए। तो अभी हमें क्या मिलता है, टू माइनस थ्री, तो टू माइनस थ्री ये पॉजिटिव नंबर है, ये नेगेटिव नंबर है, कौन सा बड़ा है, नेगेटिव, तो जो बड़ा होता है उसका साइन लगाते हैं, बड़े में से छोटे को माइनस कर देते हैं, तो क्या मिला फाइनली, माइनस वन। तो है कहीं minus one, yes option C is correct. अब अगले क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है cos A upon cot A plus sine equal to what, मतलब इसको हम लोगों को सिंप्लीफाई करके वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो क्या दे रखा है हमें, दिया है कॉस ए और अपॉन में क्या है कॉट ए एंड प्लस में है साइन ए, और इसको करना है अब हम लोगों को सिंप्लीफाई, ठीक है। तो ये कॉस है, ये साइन है, यहाँ पे देखें कॉट है, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी लगती हुई दिख रही है नहीं, तो जब भी कभी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी ना लगे तो क्या करते हैं, सबको साइन और कॉस के टर्म्स में ब्रेक कर देते हैं। तो ये तो ऑलरेडी कॉस है तो इसको तो चलो ऐसे ही रखो कॉस ए, और अपॉन में कॉट ए है ना, तो इसको करते हैं हम लोग चेंज, और इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं cos A upon sine A, ठीक है, प्लस साइन ए है तो यहाँ पे रखा प्लस और यहाँ लिख दिया हम लोगों ने साइन ए, करेक्ट है। अब क्वेश्चन को आगे करने से पहले हम लोग समझते हैं, कभी भी जब हम लोग एक फ्रैक्शन ए अपॉन बी को डिवाइड करें किससे, सी अपॉन डी से, तो ये डी जाता है ऊपर और बी आता है इसी के साथ मल्टीप्लाई होने के लिए, और कभी भी जब बी ना हो तो सिर्फ आने जाने का काम कौन करेगा, डी। मतलब अब हम लोग देखें इस सिचुएशन में तो साइन ए किसके साथ जाएगा, कॉस ए के साथ जाएगा, तब इसको हम लोग लिख सकते हैं sine A into cos A और अपॉन में क्या है, कॉस ए, ठीक है। तो ये हुआ कॉस ए और प्लस का sine A as it is लिख दिया हम लोगों ने, करेक्ट है। तो देखिए कॉस ए से अब कॉस ए कैंसिल हो गया, तो यहाँ से क्या मिलता है हम लोगों को, यहाँ से हम लोगों को मिलता है sine A plus sine A, और sine A plus sine A मिलके कितना हो गया, ये बन गया टू साइन ए। है कहीं option? Yes, two sine A, option B is correct. अब सेवन्थ क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है sec theta plus tan theta equal to x, then tan theta is. तो क्वेश्चन में हम लोगों को sec theta plus tan theta की वैल्यू दे रखी है जो कि कितनी है एक्स, और इसके बेसिस पे हम लोगों को टेन थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है। ठीक है, तो चलिए एक बार लिखते हैं क्या दिया है हम लोगों को। हम लोगों को वैल्यू दे रखी है किसकी, sec theta plus tan theta, and sec theta plus tan theta equal to what, according to question है किसके इक्वल है, एक्स के। अब क्वेश्चन को आगे करने से पहले एक आइडेंटिटी हम लोग समझ लेते हैं। कभी भी जब sec theta plus tan theta हम लोगों को दिया जाए तो चाहे तो हम लोग इसके प्लेस पे क्या रख सकते हैं, इसके प्लेस पे हम लोग रख सकते हैं sec theta minus tan theta. ठीक है, तो जब यहाँ पे प्लस का साइन होता है तो यहाँ माइनस का साइन होता है। ठीक है, तो यही आइडेंटिटी हम लोग यूज़ करना है यहाँ पे। और यहाँ पे क्या दिया है हम लोगों को, sec theta plus tan theta है ना, तो इसके प्लेस पे इस आइडेंटिटी से हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस आइडेंटिटी का यूज़ करके हम लोग लिख सकते हैं इसके प्लेस पर sec theta minus tan theta, and sec theta minus tan theta equal to what, x, ऐसे लिखा जा सकता है। और चाहे तो इस x को हम लोग क्या लिख सकते हैं, x अपॉन वन कर दें तो कोई फ़र्क पड़ा नहीं। ठीक है, अब क्या करेंगे, इस इक्वेशन की हम लोग दोनों साइड्स को पलट रहे हैं, तो जब इस साइड को पलटा जाएगा तब इसको लिख सकते हैं हम लोग sec theta minus tan theta upon one, और अपॉन वन लिखने का कोई फ़ायदा नहीं। ठीक है, और इस साइड को पलटेंगे तो क्या लिखेंगे, वन ऊपर चला जाएगा और ये एक्स नीचे आ जाएगा, तो ये बना वन अपॉन एक्स, करेक्ट है। अब अगर इसको हम लोग कंसिडर कर लें इक्वेशन नंबर वन और इसको मान लें इक्वेशन नंबर टू, तो अभी क्या करने जा रहे हैं हम लोग, by equation number one minus two, मतलब इक्वेशन नंबर वन में से इक्वेशन नंबर टू को माइनस कर रहे हैं। चलिए रखते हैं, तो क्या है equation number one, equation number one में हम लोगों को दिया है sec theta plus tan theta and this equal to x है, और इक्वेशन नंबर टू में हम लोगों को दिया है sec theta minus tan theta and this equal to what, one upon x, तो रख देते हैं यहाँ पे वन अपॉन एक्स। अब क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। तो जब हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं तो जिसको सब्ट्रैक्ट किया जाता है उसके साइन चेंज होते हैं, तो सेक थीटा पॉजिटिव था, नेगेटिव हो गया, टेन थीटा नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। ठीक है, और वन अपॉन एक्स पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, अब देखो सेक थीटा पॉजिटिव है और ये सेक थीटा नेगेटिव है, तो ये दोनों तो आपस में कैंसिल हो गए, टेन थीटा पॉजिटिव है और अब ये टेन थीटा भी पॉजिटिव है, तो tan theta plus tan theta कितना हो गया, ये बन गया two tan theta and this equal to यहाँ पर एक्स है और ये माइनस का वन अपॉन एक्स, तो x minus one upon x. अब करते हैं इसको फर्दर सिंप्लीफाई, तो ये क्या है, हम लोगों को दिया है टू टेन थीटा And this equal to, जब इस साइड को सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, इस x का मल्टीप्लाई करेंगे x में, तो ये क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर और माइनस में वन है तो एक्स स्क्वायर माइनस वन और अपॉन में क्या आएगा, अपॉन में आएगा x। ठीक है, हमें फाइनली किसकी वैल्यू निकालनी है, टेन थीटा की, तो इस टू को भी कर दें ट्रांसपोज। तो टेन थीटा तो हम लोगों ने इधर ही रोका और टू को जब हम लोग ट्रांसपोज करेंगे तो क्योंकि टेन थीटा के साथ मल्टीप्लाई कर रहा था तो जब टू को ट्रांसपोज करेंगे तो अब डिवीज़न में जाएगा, तब इसको लिख सकते हैं x square minus one as it is हम लोगों ने लिखा और टू जाएगा किसके साथ, एक्स के साथ मल्टीप्लिकेशन में। ठीक है, तो टेन थीटा की वैल्यू क्या निकल आती है, x square minus one upon two x. तो देखिए कहीं है x square minus one upon two x, इसका मतलब ऑप्शन ए इज़ करेक्ट. अब बेटा एट्थ क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है P cot theta equal to under root Q square minus P square, then the value of sine theta is. तो क्वेश्चन में यहाँ पे एक कंडीशन दे रखी है और इस कंडीशन के बेसिस पर साइन थीटा की वैल्यू फाइंड करने के लिए बोला गया है। ठीक है, तो सबसे पहले ये कंडीशन लिख लेते हैं। क्या दिया है हमें, हम लोगों को दे रखा है P cot theta and this equal to under root में है क्या, Q square minus P square. ठीक है, कॉट थीटा को इधर ही रखते हैं और इस पी को कर देते हैं ट्रांसपोज, तब इसी चीज़ को लिख सकते हैं cot theta equal to under root में क्या है, अंडर रूट में है Q square minus P square और अपॉन में तब क्या आ गया, अपॉन में आ गया पी। करेक्ट है। देखिए हम लोगों के पास कॉट थीटा की वैल्यू है और हमें चाहिए किसकी वैल्यू, साइन थीटा की। तो क्या कोई आइडेंटिटी हम लोग जानते हैं, जैसे एक आइडेंटिटी याद आ रही है हम लोगों को कॉट के टर्म्स में, और वो क्या होती है, वो होती है one plus cot square theta equal to होता है क्या, कोसेक स्क्वायर थीटा। और कोसेक स्क्वायर थीटा ही किसके इक्वल होता है, ये होता है one upon sine square theta के इक्वल। इसका मतलब कॉट स्क्वायर थीटा से हम लोग जा सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो कॉट थीटा से जब हम लोगों को यहाँ तक जाना है तो सबसे पहले क्या होना चाहिए हमारे पास, कॉट स्क्वायर थीटा होना चाहिए। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों साइड्स का स्क्वायर। ठीक है, तो कॉट थीटा है, इस साइड का स्क्वायर करेंगे तो इसको लिख सकते हैं क्या, cot square theta and this equal to, जब इस साइड का स्क्वायर किया जाएगा तो ये तो रूट में है, जब इसको स्क्वायर करेंगे मतलब न्यूमरेटर को तो सिर्फ क्या होगा, रूट साइन हटेगा, तब इसको लिखा जा सकता है Q square minus P square और अपॉन में क्या है पी, जब इसको स्क्वायर करेंगे तो ये क्या बन जाएगा पी स्क्वायर। तो अभी हमारे पास किसकी वैल्यू है, कॉट स्क्वायर थीटा की, जबकि हमें और क्या चाहिए, प्लस में वन चाहिए जब हम लोग यहाँ पे जा सकते हैं। ठीक है, तो वन चाहिए तो दोनों साइड्स में क्या कर रहे हैं, वन प्लस कर रहे हैं। तो चलिए इसको लिख देते हैं one plus लेफ्ट हैंड साइड में किया हम लोगों ने वन प्लस, तो one plus cot square theta equal to, जब लेफ्ट हैंड साइड में किया तो राइट हैंड साइड में भी करेंगे, तो वन प्लस इसको लिखेंगे हम लोग Q square minus P square upon P square, correct. अब one plus cot square theta के प्लेस पे क्या रख सकते हैं, इसके प्लेस पर हम लोग रख सकते हैं कोसेक स्क्वायर थीटा, क्योंकि one plus cot square theta equal to cosec square theta. और इसको करते हैं हम लोग सिंप्लीफाई, तो एक नंबर है और ये फ्रैक्शन है, तो जब नंबर और फ्रैक्शन को हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या करते हैं, फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई उस नंबर में, मतलब पी स्क्वायर का मल्टीप्लाई वन में करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, पी स्क्वायर प्लस का साइन है लगा देते हैं और इस न्यूमरेटर को एज इट इज़ रखेंगे, तो ये बना Q square minus P square और अपॉन में तब क्या रहेगा पी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए पी स्क्वायर ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो क्या निकल के आता है cosec square theta, so cosec square theta equal to what, यहाँ से क्या मिलता है हम लोगों को, यहाँ से मिलता है क्यू स्क्वायर और नीचे क्या मिलता है हम लोगों को पी स्क्वायर। दोनों साइड्स का स्क्वायर रूट ले लेते हैं, तो जब कोसेक स्क्वायर थीटा का स्क्वायर रूट लेंगे तो क्या मिलेगा हम लोगों को cosec theta and this equal to, जब क्यू स्क्वायर का स्क्वायर रूट लेंगे तो ये बनेगा क्यू और जब इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो ये बनेगा पी, ठीक है। अगेन कोसेक थीटा को चाहे तो क्या रख सकते हैं, इसको रख सकते हैं one upon sine theta and this equal to what, Q upon P. अब दोनों साइड्स को पलट देते हैं, जब इस साइड को पलटेंगे तो क्या मिलेगा हम लोगों को, तब मिलेगा साइन थीटा, और जब इसको पलटा जाएगा तो पी ऊपर होगा और क्यू नीचे, तो पी अपॉन क्यू, और यही वैल्यू हम लोगों को फाइंड करनी थी साइन थीटा की। तो क्या है साइन थीटा की वैल्यू, पी अपॉन क्यू है कहीं ऑप्शन में, यस दिस ऑप्शन सी, ये करेक्ट हो जाता है। अब इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से समझें, इसमें दिया है if five tan theta equal to four then the value of five sine theta minus four cos theta upon five sine theta plus four cos theta is. तो क्वेश्चन में हम लोगों को यहाँ पर फाइव टेन थीटा की वैल्यू दे रखी है फोर और इसके बेसिस पे इस एक्सप्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले काम करते हैं, यहाँ पर क्या दिया है हम लोगों को five tan theta equal to four. अब देखो इस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को तो इधर ही रखिए और इस फाइव को कर दीजिए ट्रांसपोज, तब क्या लिख सकते हो, तब इसको लिख सकते हो tan theta equal to what four upon five, क्योंकि फाइव मल्टीप्लाई कर रहा था तो डिवीज़न में आ गया। तो टेन थीटा की हम लोगों ने वैल्यू फाइंड करी जो कि कितनी है फोर अपॉन फाइव, और किसकी वैल्यू निकालनी है, इस एक्सप्रेशन की निकालनी है। एक बार लिखते हैं क्या दिया है, तो हम लोगों को निकालनी है value five sine theta minus four cos theta और अपॉन में Five sine theta plus four cos theta. तो इस एक्सप्रेशन की हम लोगों को वैल्यू निकालनी है, जबकि हमारे पास वैल्यू किसकी है, टेन थीटा की। और हम लोग जानते हैं कि टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है sine theta upon cos theta, correct है, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज या तो साइन और या फिर कॉस के टर्म्स में हैं। और यहाँ पे हम लोगों के पास वैल्यू किसकी है, टेन थीटा की, और हम लोग जानते हैं टेन थीटा क्या होता है, sine theta upon cos theta. तो नीचे क्या होता है, कॉस थीटा। तो हम लोग क्या करें, इस एक्सप्रेशन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में किससे डिवाइड कर रहे हैं, दोनों को डिवाइड कर रहे हैं कॉस थीटा से, करेक्ट है। तो जब कॉस थीटा से हम लोग फाइव साइन थीटा को डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए sine theta upon cos theta tan theta बन जाएगा ना। तो अब इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, फाइव टेन थीटा माइनस का साइन है लगा देते हैं, और फोर कॉस थीटा को जब कॉस थीटा से डिवाइड करेंगे तो कॉस से कॉस कट जाएगा, तब यहाँ से क्या मिलेगा फोर, और अपॉन में क्या रहा, बिल्कुल इसी तरीके से फाइव साइन थीटा को जब कॉस थीटा से डिवाइड करेंगे तो sine theta upon cos theta बनेगा टेन और साथ में फाइव है, तो ये लिखा फाइव टेन थीटा और प्लस का साइन है लगा देते हैं। फोर कॉस थीटा को जब कॉस थीटा से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलने वाला है फोर। अब जस्ट क्या करें, टेन थीटा की तो वैल्यू है ना फोर अपॉन फाइव रख देते हैं यहाँ पर, तो ये हम लोगों के पास आ गया फाइव इंटू टेन थीटा की जगह पर रख रहे हैं four upon five minus four और अपॉन में तब क्या होगा फाइव एज इट इज़ रखा हम लोगों ने, और टेन थीटा की जगह पे फोर अपॉन फाइव और प्लस का फोर, ठीक है। देखिए फाइव से फाइव कैंसिल, यहाँ भी फाइव से फाइव कैंसिल, ठीक है। तब आगे क्या मिलता है हम लोगों को, यहाँ से बचा फोर माइनस का फोर, तो फोर माइनस फोर और नीचे रहा फोर प्लस फोर, और फोर माइनस फोर का मतलब हुआ ज़ीरो और फोर प्लस फोर का मतलब हुआ एट, और ज़ीरो अपॉन एट का मतलब ज़ीरो, मीन्स फाइनली इसका आंसर क्या आता है ज़ीरो है कहीं ऑप्शन में, yes option C is correct. अब आज का जो लास्ट क्वेश्चन है इसमें हम लोगों को दिया है sine A minus two sine cube A upon two cos cube A minus cos A equal to what. तो इसको हम लोगों को सिंप्लीफाई करने के लिए बोला गया है और देखना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। तो चलिए भाई करते हैं। क्या दे रखा है हम लोगों को, हम लोगों को दिया है sine A minus two sine cube A और अपॉन में क्या है, अपॉन में दे रखा है two cos cube A, so यहाँ पे लिखा है two cos cube A minus cos A minus cos A, ठीक है। और इसको करना है हम लोगों को सिंप्लीफाई। तो सिंप्लीफाई करने का फर्स्ट रूल होता है कि अगर कोई भी चीज़ कॉमन है ना तो उसको कॉमन लो। तो हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि न्यूमरेटर में दो टर्म्स हैं और दोनों ही टर्म्स में क्या देख पा रहे हैं, साइन ए यहाँ भी है और साइन ए यहाँ भी है, कॉमन ले सकते हैं, ठीक है, ले लेते हैं। So this can be written sine A हम लोगों ने लिया कॉमन। अब जब इन दो टर्म्स में से साइन ए कॉमन लिया तो जब यहाँ से साइन ए बाहर आया तो यहाँ पे क्या रहने वाला है वन, माइनस का साइन ए लगा देते हैं, और टू साइन क्यूब ए में से साइन ए बाहर चला गया तो क्या बचा यहाँ पे Two sine square A, correct है भाई। अपॉन में आ जाइए, अपॉन में हम लोग देखें तो ये क्या है, two cos cube A minus cos A, क्या कॉमन है, कॉस ए देखो यहाँ भी और कॉस ए यहाँ भी है, तो क्या कॉमन ले लिया हम लोगों ने, कॉस ए कॉमन लिया। जब इस टर्म में से कॉस ए हम लोगों ने बाहर ले लिया तो यहाँ क्या बचने वाला है, यहाँ बचेगा two cos square A, minus का साइन है लगा देते हैं, और यहाँ कॉस ए बाहर हम लोगों ने ले लिया तो क्या बचा है यहाँ पे वन। फर्दर इसको करते हैं सिंप्लीफाई, तो न्यूमरेटर को तो ऐसे ही लिख देते हैं साइन ए और ये one minus two sine square A, और हम लोग यहाँ पे करते हैं काम। चलिए इसको तो पहले ऐसे ही लिखिए कॉस ए, ठीक है, और ये क्या है टू कॉस स्क्वायर ए है ना, तो टू तो एज इट इज़ लिखिए, और इस कॉस स्क्वायर ए की जगह पे क्या रख सकते हैं, इसकी जगह पे रख सकते हैं one minus sine square A रख देते हैं, तो one minus sine square A, ठीक है, माइनस वन है रख दीजिए माइनस वन और ब्रैकेट कर दीजिए क्लोज। फिर से हम लोग क्या करें, न्यूमरेटर को ऐसे ही लिखे चलो, तो ये लिखा हम लोगों ने साइन ए और ब्रैकेट में one minus two sine square A, और नीचे करेंगे थोड़ा सा काम, Cos A as it is लिखा हम लोगों ने। अब देखो टू इस ब्रैकेट के बाहर है ना, तो ब्रैकेट के दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करेगा, तो टू का मल्टीप्लाई, टू का मल्टीप्लाई जब वन में करेंगे तो क्या मिलेगा टू। अब टू का मल्टीप्लाई जब माइनस साइन स्क्वायर ए में करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस का टू साइन स्क्वायर ए, और साथ में क्या है माइनस वन, तो यहाँ पे रख दीजिए माइनस वन, ब्रैकेट कर दीजिए क्लोज, ठीक है। आगे इसको एक बार फिर से लिखें तो इसको लिख सकते हैं साइन ए, और ये क्या है one minus two sine square A as it is रख देते हैं, तो one minus two sine square A और ब्रैकेट कर दिया क्लोज। अपॉन में आए तो ये क्या है नीचे cos A as it is हम लोगों ने रखा कॉस ए, और ये टू और माइनस वन, टू में से जब माइनस वन करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोगों को, तब मिलेगा हम लोगों को वन, और साथ में क्या है minus two sine square A, तो माइनस टू साइन स्क्वायर ए। अब हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ भी क्या है one minus two sine square A और यहाँ भी one minus two sine square A, मतलब सेम ब्रैकेट है तो दोनों ब्रैकेट आपस में कैंसिल। तो फाइनली क्या बचा हमारे पास में, हम लोगों के पास में बचा sine A upon cos A, और sine A upon cos A किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है टेन ए के। है कहीं option tan A, yes option A is correct, ठीक है। आई होप स्टूडेंट्स कि इस वीडियो लेक्चर में बताए गए सारे ही क्वेश्चंस आपको बड़े अच्छे से समझ आए होंगे। अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और बाकी के क्वेश्चंस के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट में चले जाइए। इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं। मैं फिर से आता हूँ एक नए क्वेश्चन एक नए कॉन्सेप्ट के साथ में। Till then keep learning and thank you for watching this video.